नमस्कार विद्ध्यार्थिमित्रों आजे आपने दोरन छोनी अंदर हिंदी विशे मा पाठ बे अनुटे इंसान विश्य अभ्यास करीशूं एसा था नेपोलियन यहापे नेपोलियन की कहानी दी गई है नेपोलियन जब छोटा लड़का था तबी से वह सत्यवादी था नेपोलियन जा रहे नानो तो त्यारते यह सत्यवादी है दो एड़ले के साचुज बोलतो एक दिन वह अपनी बहन इलिजा के साथ आँख मिचोनी खेल रहा था एक दिवस नेपोलियन पोतानी ब्यन ईलाइजा साथे संता कुकडी रमी रहयो हाथो मित्रो आंक मिच्छोनी का मतलब हो था ये संता कुकडी इलाइजा छिपी थी और नेपोलियन उसे डुंडने केली है इदर उदर दोड रहा था इलाईजा छुपाई गई थी अने नेपोलियन तेने शोध्वा माटे आम तेम दो अड़ी रहे हो थो अचानक वह एक लड़की से जा टकराया अचानक अज नेपोलियन इने शोध्वा माटे आम तेम दो अचानक एक छोक्री साथे बढ़कायो लड़की अमुरुक बेचने के लिए जा रही थी आज ओकरी जामपर विच्वा माटे जई रही थी नेपोलियन के टकराने से उसकी टोकरी नीचे गीर पड़ी नेपोलियन ना दक्का थी यानि टोपली नीचे पड़ी गई कीचड होने के कारण उसके सारे अमुरुक खराब हो गए नेचर कीचड दो इना कारणी बद्धा जामपर के वा थे गया मित्रों खराब थे गया वह रोती कहने लगी अब मोको में क्या जवाब दूँगी ए बीचारी रडवा लगी और रड़ता रड़ता क्यवा लगी का वह माने शुद जावा पिश इलाईजा कहने लगी चलो भईया हम यहाँ से भाग छले एटला मो नेपोलियनी बेन इलाईजा कहवा लगी का चलो भईया थी भागी जईए नाई वन हमारे कारण ही तो इसकी हानी हुई है नियपोल एनने कईयो कर नावें आपना लिदेजम कान नुक्षान था यूश या काकर नियपोल एनने जेब में रखे तिन सिक्के चोटे सिक्के उस लड़की को देखकर कहा बान मैरे पास ये तीन ही सिख्के है तुम इने लेलो आम कई नेपल एने पोता ना किस्टा मोती त्रौन नाना सिख्का काड़ेया अने चोक्रिन आप तो कह्यू बेन मारी पासे या त्रोन सिख्का छे अने तु ये लईले इन तीन सिक्कों से क्या होगा मेरी मौ मुझे बहुत मारेंगी लड़की ने कहा अच्छा तो तुम हमारे साथ घर चलो हम तुम्हें अपनी मौ से और पैसे दिलवा देंगे विचार करो भई आत्रहन सिक्काती छोक्रिय कि दू मारा शुदा है मारी मा मने खुब मार से छोक् सारू तो तुम हमारी साथे हमारा गयर चल अने तने मारी मा पासेती बीजा पैसा अपावी देश्यू जो आया चीतर आपने कंप्रेट बत्ता है लू समित्रों बरबर इस पर इला इजा ने नेपोलियन से का बया इसे घर ले चलोंगे तो मा नाराज हो येंगी इला इजा ना इनी बहने की दियो का भाई आने आपने गरे ले जेश्यू तो मा सुटाशे निराश्ती जेश्यू नेपोलियन नहीं माना वा उस लड़की को अपने साथ गर ले गया नेपोलियन माने नहीं और पेली चोक्री जामपरवाणी ने पोता ना घरे लाई गयो मा को गटना की जानकाड़ी देख वह बोला मा आप मुझे जो जेव खर्च देती है उसमें से इस लड़की को पैसे दे दीजी मा तमें मने जेशा कर्ची आपो छो एमत या चोक्री ने तमें पैसा आपी दो ठीक है मैं तुमारी सच्चाई से कर्च के लिए कुछ भी नहीं मिलेगा मौने कहा इने मम्य की जो का ठीक तारी सच्चाई दीम कहूं खुब खुश्चू परम तो याद रागजी हावे तन एक मैना सुधी तारा खिस्या कर्ची माटे कई पौन नहीं मरें आऊ माय कहूं तर ने पुले ने कहूं ठीक है मा नेपुलेन अस्ते हुए का ठीक छे मा नेपुलेन ने आऊ अस्तास्ता की दियो माने उस लड़की को दो बड़ सिक्के दिए वा खुशी-खुशी घर लोट गई माने आ चोक्री नेपुलेन नी माय आ चोक्री जामफरवाई न ब्या मोटा सिक्का भ्याल थे खुश थाई अन गेर चाली गई नेपुलेन को दख्का देने की सजा तो मिली परंतु सत्य के पत पर चलने का कारण उसे यह सजा भुगतनेस में अधभूत आनन्द आया नेपुलेन चोक्री ने दख्को मारवाणी सजा तो इने मरी गई परंतु सत्य ना मारगे चालवाणी लिधे तेने आ सजा भुगवामो अनेरो आनन्द आवे हो वास्तव में नेपुलेन सच्चाई के पत पर चलने वाला इंसान था अकिकतमा तो मित्रो नेपुलेन अ वी सच्चाईना मारगे चालवाण एक मनुश्य हातो बचपन से उस्से कुद पर दरड़ विश्वासता और दरड़ इच्छा सक्ती भी ती नेपोल यान 12 पन ती जार नानों तोन मित्रों त्यान ती जेन पोताना पर दरड़ विश्वास तो अन यह मा दरड़ इस्छा सक्ति पन हाथी यान इचे एक चित्रा जुआ मित्रों सच्चा दान इटले के साच्चू दान सरश चित्रा पिलूश मालबार, यानि केरल की बाद है मित्रों आम मालबार नीननी वाच छे ट्या बड़ गरा नामके एक घाममें सभा का आउजन किया गया त्या बड़ गरा नामना एक घममों सभा नु आउजन कारओ मायो थू गांदी जीने अपने बासन सबामें उबाविती सभी इडिनोंसे जेवारों की भीक मागी। मित्रों गांदीजी पोत ना भाशन इंदर जे उपरसित भेजनों दी ये बाद्दा पासे गरेना न话 भीक मागी। अपना भाशन समप्त करके ग्वादीजी उनको निलाम करने लगे। पोता नो पाशन पुरू करी ग्वदी या वस्तुनी बोली ने वेचवा लागया इनुसु के बाए निलाम करी गया उसी समय कौमुदी नाम की सोर वर्ष की एक कन्या धीरे से मंज पर चड़ाई ए वकदे कौमुदी नाम ने एक सोर वर्ष नी नियानी चोकरी आ स्टेज आवा लागी उसने एक हाथ की सोनी की चूड़ी उतार दी और उसे ग्वदी जी को देते हुए बोली क्या आप मुझे अपने अस्ताक्षर देंगे अब आली का मन चुपर आईगी और एक आत्मी सोनारी बंगडी मित्रों उतार दी और ग्वदी जी ने आप तो बोली शू आप मने मारा अस्ताक्षर आपश्यों ड्रे गांदि जी अस्ताक्षर करी रहा थ ludzie कि उसने दूसरे हाथ की चूड़ी भी उतार दी ग्वदीजी सही कर देंगे पर इंगडी अस्ताक्षर कर दिधी यहा देकर ग्वदी जी ने कहा अरे पगली लड़की दोनों चूडियों चुडिया देने की जरूरत नहीं है एक ही चुड़ी लेकर में तुम्हें अपने अस्ताक्षर दे दूंगा अरे गांधी चोकरी बंदे बंगड़ी आपनी तारे जरूर नती एक बंगड़ी लईने हूँ तने मारा अस्ताक्षर आपी देश इसके उत्तर में कौमुदी ने अपने गलेका स्वय महार उताल लिया गांधी जीने पुछा तुम्हें अपने मातापिता से आंड़ीया लेलिया। यहिना उत्तर में कौमिदी पोतना घरााने हो में तारे पन मीत्र निदी mond कोई पन उत्तर आपे अवगल इने पोता ना काणमों ती रहत न जरीट बुट्टियों पन काड़ी ना पी दिती मिद्रों गानती जी ने पुछा तुम्हे आभुष्वनों को देने के लिए अपने माता पिता से आगने लेली है गादी जी ने फड़िती पुछू का आगारीन आपा माता पिते तना आगने आपी चाँ आगने ते लिद्धी चाँ कौमों दी कुछ उत्तर देती इससे पहले ही किसी ने कहा इसके पिता तो यही है न मान पत्रों की निला मि वही तो बोली लगा कर आपकी मदद कर रहे हैं कौमों दी कई कुछ उत्तर आपे पहलाज कोई के कहयू काना पिता तो यहीज चे अने मान पत्रों की बोली बोलवा मोँ ते ओज बोली बोला भी तमने मदद करी रहा चे अब गांदी जीने कौमुदी से कहा तुम्हें यह तो मालूम होगा कि यह गान्ये देने के बाद तुम फिर नए गान्ये नहीं बना सकोगी अवे गधी जी एक वमदीन कईू का तन खवर्शन का आग अलेना आप्या पशी तो फरीती नवा गड़ेना बना विशक्वानी नथी कवमदीने यह शत द्रड़ता पुर्वक शिकार कली गांधी जीन अस्ताक्षर करने के बाद यह वाक्य यह वाक्य ले दिया तुम्हे इन आभूशनों की अप्रिक्षा तुमारा त्यागी सच्चे आभूशन है कवमदीने आश्रत मक्कम ता पुर्वक शिकाली दी गांधी जी अस्ताक्षर करया पचे यह वाक्य लग्यू जा तारा गरेना करता तारो त्यागज खरू गरेनूँ शे केम बै किने नक्की कर दी दूजो काव आपन गरेना मलवाना है नती यह तले आपन गरेना पेरवाना पन नती सच है देश प्रेम से बढ़कर कुछ नहीं मित्रो साच्चे ज़ देश प्रेम ती चड़िया तु बीजू कशु छे नहीं आरिते मित्रो आपरे अनुटे इंसन के बारे में दो कहानिया पर दी गई है वो हमने अच्छी तरह पढ़ाई अब आपको गर से अभ्यास और स्वाद्धे दोनों अपने नोट्बुक में लिख दीने है